तो फ्रेंड्स जो गोरामी फैमिली है फिशिस में उसकी पूरी इंफरमेशन दूँगा मैं आपको इस वीडियो में तो एंड तक दुरूर देखना वीडियो पूरी सारे पूइंट बहुत आदा इंपॉर्टेंट है अगर आप गोरामी पेट करने का सोच रहे हैं आगे जा पिल्टेंट जो गोरामी फिश फैमिली है वह पुला थे बहुत पूराने टाम से पैट करी जा रहे है अपने युरियम में जो गोरामी फिश ओती है गोरामी वराइट का रही है लेकिन इनको जाधी पूर्याराइट मेरी आती अधिलियों कुछ ही साल पहले है और यह गोरामी फैमिली में ही ब्लॉंग करती है बेटा फिश भी गोरामी का जो ओरेजिन है वो इस्टर और साउधन एशिया की मेजर स्लो मुविंग रिवर से है गोरामी फिश की बॉड़ी के नीचे दो टेंटिकल्स होते हैं जो कि उसको अधर फिश से एक दम यूनिक बनाते हैं हो जो टेंटिकल्स होते हैं उनको फिलर्स भी बोला जाता है क्योंकि जो जो इसको एट्मूसविर होता है आसपास का वाटर का उसको फिल करने में ह react स्ल सब्हसर को फीस को की यूनिक बछार पोऑर घ्रियल का पाणी के वाटर में भी आराम से सर्वाइब कर जाती है और जो लो ऐकिजएजडेट वाटर होती है तो उसमें भी बहुत जादे ईसली सर्वाइब कर जाती ह weiter गोरामी फिच क्योंकि उसके पास लिबेर्थिन ओर्गन होता है बहुत ही ज्यादा यूनिक ओर्गन नहीं है बहुत ही कम फिच के पास होता है तो और यह इपने गोरामी फिच के पास होता है जो मेल होता है गोरामी फिच में फीमेल के इंपरिजन में थोड़ा बड़ा होता मेल अपने female gourami से गुरामी के cases में और जो breeding होती है जब जब वो nest बनाते है गुरामी यह जो उसमें eggs वगर डालती है जब वो प्रोसेस पूरा हो जाता है उसके बाद मेल क्या करता है जो female होती है उसको मार देती है उसको मार देता है उसको मार देता है तो इसलिए अपन को मैकसिम के इसमें तो मार दिता है और कुछ कुछ के इसमें चोड़ देता है तो ये बात ज़रू धियान लखे है चलिए मैं आपको तीन वेराइटी में केटेगराइस करूंगा गुरामी एक तो होगई small गुरामी एक होगई medium-sized गुरामी एक होगई giant size गुरामी स्मॉल गॉरामी से स्मॉल गॉरामी इसको बेसिकली उनके ब्राइटर अपरियंस और छोटे साइस की वज़े से पाला जाता है और 90% स्मॉल गॉरामी ट्रॉपिकल होती है और इनको स्लो मुविंग वोटर बहुत जादा पसंद होता है और इनको फीड में आप फ्लेक्स, ब् अब बात कर लेदें में मेडियम तो जैंट साइस गौरामी की जो मेडियम तो जैंट साइस गौरामी इसका साइज इसक रॉम 6 इंच टो 24 इंच तक हो सकता है बहुत आराम से उनका जो इग्रेशन होता है बहुत जादा होता है in comparison to small गॉरामी तो जो भी small fishes होती है इनके टे द्राइट से लाइफ सरम यह सब दे सकते हैं यह ओम इवरस फिश होती है तो इनको आप वेजी टेविल वगडरा विए आप सकते हैं ऐसे कि ग्रीनऌ लीफी वेजीटेविल्स वह जाइब या क्यों कि कुछ अग्जांप्ल्स जैसे कि होते हैं जैसे कि 3-spot gourami, moonlight gourami, kissing gourami, pearl gourami, giant gourami. चलिए बात कर लेते हैं water conditions, gourami fishes के लिए, तो जो अपने aquarium के pH level होना चाहिए, aquarium water का, वो 6.8 to 7.8 तक होना चाहिए, और जो temperature होना चाहिए, अपने aquarium water का, वो 25 degree Celsius to 28 degree Celsius होना चाहिए, और एक slow moving water aquarium प्रोवाइट करना चाहिए, गुरामी fishes को, क्योंकि जो उनका origin होता है, वो slow moving reverse से होता है, और इनका हर अफ़ते 50% of water change हो जाना चाहिए, चलिए बात कर लेते हैं, गुरामी फिच के लिए, कैसा tank size चाहिए पड़ेगा, कितना बड़ा tank चाहिए पड़ेगा, तो जो tank size होता है गुरामी fishes के लिए, वो depend करता है, कि आप कौन सी species की गुरामी पाले होगे हैं, कौन सी species की गुरामी आप पालने का plan कर रहे हैं, तो जो small size गुरामी होती हैं, जैसे कि हनी गुरामी और डौफ गुरामी हो गए, इनके लिए तो आपको 10 gallon का tank भी चल जाएगा, लेकिन जो उससे थोड़ी बड़ी होती हैं, जैसे कि pearl गुरामी, blue गुरामी, gold गुरामी, इनके लिए आपको about 30 gallons का एक क्युरम रखना पड़ेगा, और जो उससे भी थोड़ी बड़ी हो जाती है, जो कि किसिंग गुरामी होती है, उसके लिए आपको about 55 gallons का minimum tank size रखना ही पड़ेगा, और जो सबसे बड़ी होती है, the true giant, the giant गुरामी, उसके लिए आपको minimum 250 gallon का tank तो रखना ही पड़ेगा, क्योंकि वो सच में रेलें बहुत जादा बड़ी हो जाती है size में giant गुरामी, तो ये बात ज़रूर ध्यान रखिए, और ये सारे point ही, जो भी मैंने आपको वीड़ो में बताया है, सारे consider करते हुए ही, कोई गुरामी फिच को पेट करियो और अगर कर रहे हैं तो उसको ऐसे ही कुछ care दीए ताकि आपकी गुरामी भी आपके साथ बहुत जादा happily रह सके तो फ्रेंड आज की वीड़ो में इतना ही प्रसंद है तो like ज़रू कर देना, subscribe ज़रू कर देना और bell icon भी दवा देना त तो उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में तो जाके follow करें मेरे सारी वीड़ो उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में है तो सारी मेरी वीड़ो देखी हो और next checkpoint 5000 सब्सक्रिप्शन का है तो उसको achieve कराना है प्लीज help करिए अगर subscribe नहीं करें आप इतक चैनल तो चैनल subscribe ज़रू कर आज की वीड़ो में नेक्ट फ्रेंड्स बाइ फ्रेंड्स